हे गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अपनी हेल्थ का और अपनी फैमिली का अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे। मैं हूं विवेक अर्जुन और मैं आपके study band YouTube channel पे आप सब लोगों का वेलकम करता हूं। आज है 9 मई 2020 एंड वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमने new series of education start किया है, जिसके अंदर हम डेली करंट अफेयर कवर करते हैं in the form of question answer and daily one map based question cover करते हैं, जो आपको आने वाले UPSC, SSC, बैंकिंग और एनी अदर स्टेट एग्जामिनेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प प्रोवाइड करेगा। सो गाइज, अगर आप चैनल पे न्यू हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना भी ना भूलें। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे बिना किसी देरी के, देखते हैं आ, क्या कहता है। वीडियो को यहाँ से स्टार्ट करने से पहले आपने वीडियो को पॉज करना है, क्वेश्चन को रीड करने हैं, देन आंसर को कमेंट बॉक्स पे आंसर देना अपना। गाइज, इससे आप पता कर पाएंगे अपनी नॉलेज को कि आपको कितने क्वेश्चन आते हैं और कितने आपको नहीं आते हैं। बाकी डरना नहीं है, मेहनत करते रहिए, वीडियो को रिवाइज करते रहिए और पुरानी वीडियो को आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। सो रीड करते हैं आज का क्वेश्चन। कहता है where is the headquarter of Asian Infrastructure Investment Bank, जिसको ए आई आई बी भी बोलते हैं, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक। तो गाइस, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे देखने को मिलेगा आपने ये बताना है। तो उससे पहले आप ऑप्शन देखिए। ऑप्शन ए कहता है ईरान, बी ऑप्शन कहता है इंडोनेशिया, सी ऑप्शन कहता है स्विट्जरलैंड एंड डी ऑप्शन कहता है चाइना। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए और देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option D is the correct answer, China. तो गाइस, बीजिंग चाइना में आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा, इसका A I I B, that is Asian Infrastructure Investment Bank. ठीक है गाइस, आज के टाइम पे इसके मेंबर कितने हैं यहाँ पे? 78 मेंबर हैं इसके। ठीक है गाइस, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है where is the headquarter of NITI Aayog. NITI Aayog का हेडक्वार्टर कहाँ पे है आपने ये बताना है। ठीक है गाइस, ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए कहता है न्यू दिल्ली, बी ऑप्शन कहता है लखनऊ, सी ऑप्शन कहता है हैदराबाद एंड डी ऑप्शन कहता है मुंबई। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए, देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option A is the correct answer, New Delhi. तो गाइस, न्यू दिल्ली में आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा, दैट इज नीति आयोग। ठीक है, और इसको फाउंड कब किया गया था? 2015 में इसको फाउंड किया गया। ठीक है गाइस, जैसे आ, आ, मोदी मोदी आ, नरेंद्र मोदी जी की गवर्नमेंट आई थी, उसके बाद ही नेक्स्ट ईयर 2014 के बाद 2015 में इसको इंप्लीमेंट कर दिया था नीति आयोग। ठीक है गाइस, तो इसके चेयरपर्सन कौन है ये भी क्वेश्चन के बारे में पूछा जाता है एग्जाम में। तो प्राइम मिनिस्टर ही इसके नीति आयोग के चेयरपर्सन होते हैं, तो नरेंद्र मोदी जी इसके चेयरपर्सन है। चलिए, वाइस चेयरमैन पूछा जाता है, वाइस वाइस चेयरमैन नीति आयोग के कौन है? तो राजीव कुमार जी इसके वाइस चेयरपर्सन है। एंड सीईओ कौन है? अमिताभ कांत जी इसके सीईओ है। तो गाइस, एक ही क्वेश्चन में आप देख रहे हैं कितने सारे हम क्वेश्चन कवर कर रहे हैं, इनमें से कोई भी क्वेश्चन आपको एग्जामिनर पूछ सकता है, तो वीडियो को ध्यान से देखें और रिवीजन करते रहें। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है Which state launched a national scholarship online portal website that is scholarship.gov.in under मुख्यमंत्री युवा योगा योग योजना? तो गाइस मुख्यमंत्री युवा योग योगा योग योगा योग योजना के अंतर्गत एक एक वेबसाइट का निर्माण किया है। ये सारा प्रोग्राम, ये सारा जो फंक्शन है किस स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया है रिसेंटली? तो आपने जल्दी से अपना आंसर देना है। देखिए आंसर देने से पहले ऑप्शन देखिए। ऑप्शन ए कहता है त्रिपुरा, ऑप्शन बी कहता है मणिपुर एंड सी ऑप्शन कहता है गुजरात एंड डी ऑप्शन कहता है केरला। तो गाइस किस स्टेट के द्वारा इस नेशनल स्कॉलरशिप जो ऑनलाइन पोर्टल है वेबसाइट इसको स्टार्ट किया गया है? ठीक है, तो जल्दी से आंसर दीजिए, देखते हैं हम इसका क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। Option A is the right answer, Tripura. तो गाइस त्रिपुरा स्टेट ने रिसेंटली इसको स्टार्ट किया है, जिसके अंदर वो क्या करेंगे, 5000 डायरेक्टली उनके बैंक अकाउंट में डाल रहे हैं, ताकि या वो फोन की जो कॉस्ट है उसके बराबर वो 5000 उनके डायरेक्टली बैंक अकाउंट में डाल रहे हैं। ठीक है गाइस, आइए त्रिपुरा के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। कैपिटल है अगरतला, इसकी कैपिटल है। ठीक है, और गवर्नर और सीएम के बारे में भी जान लेते हैं। गवर्नर हैं रमेश बायस और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं विप्लव कुमार देव। ठीक है गाइस, नेक्स्ट कर, मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which bank has approved a loan worth of, of 500 million dollar for India's COVID-19 emergency response and health system preparedness project to assist nation's effort to stop the risk posed by coronavirus. तो गाइस इन शॉर्ट आपने ये बताना है रिसेंटली किस बैंक के द्वारा इंडिया को लोन दिया गया है 500 मिलियन डॉलर का, जो क्या कर सके कोविड नाइनटीन इमरजेंसी रिस्पॉन्स और अपने हेल्थ सिस्टम को प्रिपेयर कर सके। ठीक है गाइस, ताकि इस कोरोना वायरस से ये लड़ सके। तो ये लोन किस बैंक के द्वारा, द्वारा प्रोवाइड किया गया है, आपने ये आंसर देना है। तो जल्दी से ऑप्शन देखिए। ऑप्शन ए कहता है Asian development bank, B option कहता है वर्ल्ड बैंक, सी ऑप्शन कहता है Asian infrastructure investment bank and option D कहता है international monetary fund that is IMF. तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए, देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या है। Option C is the correct answer, Asian infrastructure investment bank. ठीक है गाइस, अभी रिसेंटली हमने पढ़ा इसका हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा आपको, बीजिंग चाइना में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। ठीक है गाइस, मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है recently who who has appointed as the chief risk officer that is CRO for a period of 3 year in Yes Bank. तो गाइस येस बैंक में चीफ रिस्क ऑफिसर अपॉइंट किया है वो आने वाले 3 साल के लिए, तो आपने बताना है कि वो किसको अपॉइंट किया गया है। ठीक है, ऑप्शन देखिए। ऑप्शन ए कहता है प्रशांत कुमार, बी ऑप्शन कहता है Neeraj Dhawan and C option कहता है आशीष अग्रवाल, ऑप्शन डी कहता है अनीता पाई। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए, हम देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option B is the correct answer, Neeraj Dhawan. तो recently guys C Chief chief risk officer Yes Bank के नीरज धवन को अपॉइंट किया गया है। ठीक है गाइस, तीन साल के लिए इन्हें आने वाले तीन साल के लिए अपॉइंट किया है। और इनको किसको रिप्लेस किया है? इन्होंने आशीष अग्रवाल को रिप्लेस किया है। ठीक है गाइस, और जो प्रशांत कुमार है ये येस बैंक के क्या है? सीईओ हैं। तो ये भी आप भूले ना, ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिए आगे थोड़ा जान लेते हैं येस बैंक की फुल फॉर्म क्या है। येस बैंक की फुल फॉर्म भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, that is youth enterprise scheme bank. ठीक है, हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा? आज के टाइम पे इसका हेडक्वार्टर है मुंबई। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है recently who has launched Pravasi Rahat Mitra app for migrant workers. तो गाइस माइग्रेंट वर्कर्स के लिए एक रिसेंटली ऐप लॉन्च की गई है। वो ऐप किसके द्वारा लॉन्च की गई आपने बताना। तो ऐप का नाम है प्रवासी राहत मित्र। तो जल्दी से ऑप्शन देखिए आंसर देने से पहले। ऑप्शन ए कहता है योगी आदित्यनाथ, बी ऑप्शन कहता है Himanta Biswa and Biswa and C option कहता है राजनाथ सिंह, डी ऑप्शन कहता है शिवराज सिंह चौहान। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए और देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option A is the correct answer, Yogi Adityanath. तो गाइस ये यूपी के, उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ, जिनके द्वारा अभी रिसेंटली प्रवासी राहत मित्र ऐप लॉन्च की गई है फॉर माइग्रेंट वर्कर्स के लिए। ठीक है गाइस, मूव करते हैं नेक्स्ट। हाँ, उससे पहले हम यूपी के बारे में जान लेते हैं। उत्तर प्रदेश की जो कैपिटल है that is Lucknow, वो यहाँ के जो गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल यहाँ के गवर्नर हैं और सीएम मैं बता चुका हूँ योगी आदित्यनाथ यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which country has successfully launched Long March 5B rocket to space as it as it steps up moon landing plans. तो गाइस सिंपल सा आपने ये बताना है लॉन्ग मार्च एफ फाइव जो रॉकेट है ये किस कंट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो जल्दी से ऑप्शन देखिए। ऑप्शन ए कहता है इंडिया, बी ऑप्शन कहता है यूएसए, सी ऑप्शन कहता है रशिया एंड डी ऑप्शन कहता है चाइना। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए, हम देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option D is the correct answer, China. ठीक है गाइस, चाइना इसकी कैपिटल क्या है? बीजिंग इसकी कैपिटल है। और अभी हमने पढ़ा बीजिंग में क्या मिलेगा? एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक। ठीक है गाइस, लिंक करते जाइए, जो हम पढ़ रहे हैं इसको लिंक करते जाइए ताकि आपको लंबे समय तक याद भी रहे। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करिए अगर वीडियो पसंद आती है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which country will host the 2024 summer Olympics. तो गाइस आपको ने ये बताना है 2024 जो समर ओलंपिक्स हैं वो किस कंट्री के द्वारा होस्ट किए जाएंगे। तो आंसर देने से पहले ऑप्शन देखिए। ऑप्शन ए कहता है जापान, बी ऑप्शन कहता है फ्रांस, सी ऑप्शन कहता है United Kingdom and D option कहता है ब्राजील। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए, हम देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option B is the correct answer, France. तो गाइस फ्रांस में कहां पे, पेरिस में जो समर 2024 के जो समर ओलंपिक हैं वो होस्ट किए जाएंगे। ठीक है गाइस, कैपिटल फ्रांस की क्या है? पेरिस, जैसे मैंने अभी बताया। और एक और चीज, जो 2020 के जो ओलंपिक्स होने थे वो आपको पता है कि वो पोस्टपोन कर दिए गए हैं due to the pandemic corona virus की वजह से। तो अब वो जाके कब होंगे? 21, 2021 में होंगे। ठीक है गाइस, आपको आपको ये पता होना चाहिए। और वो कहाँ पे होने वाले हैं? टोक्यो जापान में ही वेन्यू रहेगा। ठीक है गाइस, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। हाँ, उससे पहले देख लेते हैं इसके प्रेसिडेंट कौन है। फ्रांस के प्रेसिडेंट है एम्यूनुअल मैक्रन। तो ठीक है गाइस, ये भी याद रखें, भूले नहीं। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है World Red Cross and Red Crescent Day 2020 is celebrated every year on dash. तो गाइस सिंपली आपने बताना है वर्ल्ड रेड क्रॉस डे कब सेलिब्रेट करते हैं या वर्ल्ड रेड क्रिसेंट डे 2020 कब सेलिब्रेट किया जाता है, यह बताना है आपने। तो ऑप्शन देख लीजिए जल्दी से। ऑप्शन ए कहता है सिक्स मई, बी ऑप्शन कहता है सेवन मई, सी ऑप्शन कहता है एट मई एंड डी ऑप्शन कहता है नाइन मई। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए, देखते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option C is the correct answer, eight May. तो गाइस एट मई 2020 को हम world red cross day celebrate करते हैं। ठीक है गाइस, इसमें इस डे को इसलिए भी सेलिब्रेट करते हैं ताकि हम अप्रिशिएट कर पाएँ उन वॉलंटियर वर्कर्स को जो स्टेप अप आगे अपना कदम बढ़ा के लोगों की, ज़रूरतमंद लोगों की ज़रूरतें पूरी करते हैं या आप बोलो उनकी हेल्प करते हैं। तो ये day after independence world war, not independence, after world war second के बाद इसको सेलिब्रेट करना स्टार्ट किया था। ठीक है गाइस, और जान लेते हैं अभी हमने रिसेंटली डेज पढ़े हैं। फर्स्ट मई को हमें पता है हम कौन सा डे सेलिब्रेट करते हैं। आई होप आपको पता होगा, जल्दी से याद कर लीजिए। फर्स्ट मई को हम कौन सा डे सेलिब्रेट करते हैं? हम वर्ल्ड लेबर डे सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है गाइस, करते जाइए साथ साथ। सेकंड मई को, सेकंड मई को हम कौन सा डे सेलिब्रेट करते हैं? सेकंड मई को हमारा आता है वर्ल्ड टूना डे हम सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है गाइस, और थर्ड मई को, थ्री ऑफ मई को हम करते हैं world freedom press freedom day, world press freedom day को सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है गाइस, फोर मई को हम कौन सा डे सेलिब्रेट करते हैं? इंटरनेशनल फायर फाइटर डे। ठीक है, international international fire fighter day. चलिए मूव करते हैं इसी नेक्स्ट स्लाइड पे और देखते हैं देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है world hand hand hygiene day 2020 is celebrated every year every year on dash. तो guys world hand hygiene day 2020 कब सेलिब्रेट करते हैं आपने ये बताना है। तो देख, आंसर देने से पहले ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन ए कहता है टू मई, बी ऑप्शन कहता है third of May, C option कहता है fourth May and D option कहता है फिफ्थ मई। तो what is the right answer, जल्दी से अपना आंसर दीजिए और देखते हैं हम इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। Option D is the correct answer, five May. तो अभी हमने फोर मई तक पढ़ा था, फोर मई को हम कौन सा डे सेलिब्रेट करते हैं? इंटरनेशनल फायर फाइटर डे। ठीक है गाइस, और फिफ्थ मई को अभी हमने सेलिब्रेट किया है वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे। ठीक है गाइस, और इस डे की थीम भी है, तो theme exam point of view से इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो थीम को याद रखें और भूलना नहीं है। थीम क्या है? Save lives clean your hands. बहुत सिंपल सी थीम है और आप याद भी रख सकते हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि कोरोना वायरस जो पेंडेमिक फैला हुआ है, जिसके चलते हमें अपने हैंड वॉश साफ रखने, अपने आसपास सफाई रखनी है, तो उसी के चलते ये थीम है save lives clean your hands. तो बिल्कुल सही लाता है, अगर आप क्लीन योर हैंड, अपने हाथों को साफ रखते हैं तो आप सेव अपनी लाइफ को सेव करते हैं, काफ़ी हद तक प्रोटेक्ट करते हैं। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मैप के बारे में। आपको पता है कि हम डेली एक मैप बेस्ड क्वेश्चन करते हैं, तो ये हमारा मैप बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। और चलो आज की कंट्री देखते हैं। Brunei is a country, Brunei, Brunei हमारी आज की मैप बेस्ड क्वेश्चन है, कंट्री है। तो Brunei is a country located in Asia. Brunei shares its land border with dash. तो गाइस आपने बताना है कि ब्रुनेई अपना इंटरनेशनल लैंड बॉर्डर किस किस कंट्री के साथ शेयर करता है। तो जल्दी से स्टेटमेंट देखिए और आपने बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो अब स्टेटमेंट फर्स्ट कहती है Cambodia, second statement Malaysia, third statement China and fourth statement India. तो जल्दी से देखिए कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए कहता है ओनली वन, ऑप्शन बी कहता है ओनली टू, ऑप्शन सी कहता है both first and third, option D कहता है सेकंड एंड थर्ड। जल्दी से अपना आंसर दीजिए और हम देखेंगे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। Option B is the correct answer, only two. तो guys only two statement correct है। देख लेते हैं ओनली टू स्टेटमेंट कौन सी थी, दैट इज मलेशिया। तो जैसे कि हम अब ब्रुनेई कंट्री कर रहे हैं तो ब्रुनेई कंट्री, ब्रुनेई कंट्री का जो लैंड बॉर्डर है ये सिर्फ और सिर्फ मलेशिया के साथ टच करता है, ठीक है गाइज। आइए अब थोड़ा हम ब्रुनेई कंट्री के बारे में भी थोड़ा जान लेते हैं। कंट्री है ब्रुनेई, इसके कैपिटल है बंदर सैरी बे, बे, बेगवान। तो बंदर सैरी बेगवान इसकी कैपिटल है, ठीक है गाइस। तो इसको याद रखें। करेंसी क्या है, ब्रुनेई डॉलर, तो डॉलर यहाँ की करेंसी है, ठीक है। तो कैपिटल करेंसी आपको याद होनी चाहिए। और साथ में guys one more important thing, ये अपना लैंड बॉर्डर अपना आ, क्या बोलते हैं जो बॉर्डर है ये साउथ चाइना सी के साथ भी टच करता है। तो हम इसे थोड़ा मैप पे देखते हैं। तो ये देखिए आपके सामने है ब्रुनेई कंट्री, जो आज हमारा मैप बेस्ड क्वेश्चन था। यहाँ पे मलेशिया आप देख पा रहे होंगे, इसके साथ अपना इंटरनेशनल लैंड बॉर्डर शेयर करता है और साथ ही साथ ये साउथ चाइना सी के साथ भी अपना लैंड बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। ये आप देख पा रहे होंगे, ठीक है गाइस। आइए अब थोड़ा हम इसे अपनी कंट्री के साथ कंपेयर करके देखते हैं ताकि आपको लंबे समय तक याद रहे। एग्जाम में भी अगर इसके रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन आता है तो आप उसे गलत ना कर पाएँ। चलिए गाइस ये देखिए, ये हमारी प्यारी कंट्री इंडिया आप देख पा रहे होंगे, और ऊपर से अगर आप यहाँ आएंगे तो ये आपको दिखेगा ब्रुनेई कंट्री, ठीक है गाइस। आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा। तो ये है साइड में मलेशिया है, ये भी पार्ट है मलेशिया का, ये सिंगापुर है, ठीक है। तो ये है हमारी कंट्री प्यारी इंडिया, और यहाँ से आप देख पा रहे होंगे ब्रुनेई को, ठीक है। तो ऐसे आप अगर आप हमेशा किसी कंट्री को देखेंगे मैप में तो आप उसे लंबे समय तक याद रख पाएंगे और कभी भी कोई गलती आपसे नहीं होगी। चलिए आई होप आपको ये समझ आया होगा। So thank you guys for listening me. अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर वीडियो की आपको, आपको पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरे साथ जल्दी से टेलीग्राम पे कनेक्ट हो जाइए, मेरे साथ फेसबुक फेसबुक पे ग्रुप पे कनेक्ट हो जाइए, मेरे साथ यूट्यूब पे कनेक्ट हो जाइए। गाइज इन सबके लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे ऑलरेडी दे रखे हैं, आप जल्दी से लिंक कर कनेक्ट हो जाइए फटाफट। और वन मोर थिंग, अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। अगर वीडियो पसंद नहीं आती है तो वीडियो को डिसलाइक करें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं ताकि मैं आने वाले टाइम पे इसको अच्छी तरह इंप्रूव कर सकूं और अच्छे से आपको प्रेजेंट कर सकूं। So thank you guys, stay home, stay healthy and stay safe. Bye bye.